हेलो गाइस, यहाँ हम Steno for all YouTube channel के माध्यम से आपको बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की क्लास उपलब्ध करा रहे हैं, जिसमें हमारा हिंदी और English का अलग अलग समय लाइव क्लास का पोर्शन है। आप सभी को पता है ये है हमारा 80 और 90 शब्द प्रति मिनट की गति पर जो राजस्थान हाई कोर्ट की तैयारी करने वाले छात्र हैं उनके लिए लगातार 80 पहली, उसके बाद में 90 शब्द प्रति मिनट की गति का डिक्टेशन है। क्योंकि आप सभी जानते हैं अगर मैं 70 शब्द प्रति मिनट की गति पर आपको डिक्टेट करूंगा तो वहाँ पर डिक्टेटर हो सकता है आपको 72 75 हो ही जाता है, मैनुअली है, मैन मेकिंग है, तो मशीन लीगल तो है नहीं कि जो आपको 75 बोला गया तो 75 ही रहेगा। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आप 80 और 90 इसके बीच में लिखते रहें, नियमित प्रयास करते रहें। साथ ही मैं चाहूँगा कि आप जो भी डिक्टेशन लिखते हैं उसको पढ़ने की कोशिश किया करें। ये ना हो कि आप यहाँ से डिक्टेशन लिखे और उसके बाद में लाइव क्लास से गायब हो गए। दो लाइन पढ़िएगा, पढ़िएगा ज़रूर, ठीक है। चलिए पहला डिक्टेशन हमारा 80 शब्द प्रति मिनट की गति पर शुरू करते हैं। सभी तैयार हो जाइए, रेडी। इसी समय उनके निजी जीवन में एक घटना घटी। पिता ने पहले ही उनका विवाह कर दिया था, जिससे वे स्थिर रहकर कोई काम कर सकें, परंतु ए के गोपालन की राजनीति और समाज सुधार की गतिविधियां देखकर पत्नी के चाचा 1932 में अपनी भतीजी को बलपूर्वक सदा के लिए गोपालन के घर से ले गए। ए के गोपालन ने उन्नीस सौ बावन में दूसरा विवाह कर लिया। उनकी पत्नी सुशीला गोपालन भी उन्नीस सौ सड़सठ से 1971 तक लोकसभा की सदस्या रहीं। अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस, International Day of Older Persons अथवा अंतर्राष्ट्रीय बुजुर्ग दिवस अथवा अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस अथवा वृद्ध प्रौढ़ दिवस अथवा अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस प्रत्येक वर्ष एक अक्टूबर को मनाया जाता है। इस अवसर पर अपने वरिष्ठ नागरिकों का सम्मान करने एवं उनके संबंध में चिंकन, चिंतन करने की आवश्यकता होती है। आज का वृद्ध समाज अत्यधिक कुंठाग्रस्त और सामान्यतः इस बात इस बात से सर्वाधिक दुखी है कि जीवन का विशद अनुभव होने के बावजूद कोई उनकी राय ना तो लेना चाहता है और ना ही उनकी राय को महत्व ही देता है। इस प्रकार अपने को समाज में एक तरह से निष्प्रयोजन समझे जाने के कारण हमारा वृद्ध समाज सर्वाधिक दुखी रहता है। वृद्ध समाज को इस दुख और संत्रास से छुटकारा दिलाना आज की सबसे बड़ी ज़रूरत है। इस दिशा में ठोस प्रयास किए जाने की बहुत आवश्यकता है। वृद्धों की समस्या पर संयुक्त राष्ट्र महासभा में सर्वप्रथम अर्जेंटीना ने विश्व का ध्यान आकर्षित किया था। तब से लेकर अब तक वृद्धों के संबंध में अनेक गोष्ठियाँ और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हो चुके हैं। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे को अंतर्राष्ट्रीय बुज़ुर्ग दिवस के रूप में भी मनाया गया। इससे पूर्व उन्नीस सौ बयासी में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वृद्धावस्था को सुखी बनाए जैसा नारा दिया और सबके लिए स्वास्थ्य का अभियान प्रारंभ किया था। संयुक्त राष्ट्र संघ ने एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस के रूप में घोषणा, घोषित किया हुआ है और इस रूप में विश्व भर में इसका आयोजन भी किया जाता है। इन सब बातों से वृद्ध व्यक्तियों के प्रति लोगों में सम्मान और संवेदना के भाव जागे और उनके स्वास्थ्य तथा आर्थिक समस्याओं के समाधान पर विशेष ध्यान दिया गया। वृद्धावस्था की बीमारियों के लिए अनेक औषधियों का आविष्कार किया गया और अनेक स्थानों पर अस्पतालों में उनके लिए विशेष व्यवस्था की गई। लगभग सभी पश्चिमी देशों में आर्थिक समस्या से जूझते वृद्धों के लिए पर्याप्त पेंशन की व्यवस्था की गई है।
जिससे उनका खर्च आराम से चल जाता है। वहाँ के बुज़ुर्गों के सामने अब सामान्यतः आर्थिक संकट नहीं है। उनके सामने स्वास्थ्य के अतिरिक्त मुख्य समस्या अकेलेपन की है। वयस्क होने पर बच्चे अलग रहने लगते हैं और केवल सप्ताहांत या अन्य विशेष अवसरों पर ही वे उनसे मिलने आते हैं। कभी कभी उनसे मिले महीने या वर्ष भी गुजर जाते हैं। बीमारी के समय उन्हें सांत्वना देने वाला सामान्यतः उनका कोई भी अपना उनके पास नहीं होता। वृद्ध होने के बाद इंसान को कई रोगों का सामना करना पड़ता है। चलते फिरने में भी दिक्कत होती है, लेकिन यह इस समाज या समाज का एक सच है कि जो आज जवान है उसे कल बूढ़ा भी होना है और इस सच से कोई नहीं बच सकता। लेकिन इस सच को जानने के बाद भी जब हम बूढ़े लोगों पर अत्याचार करते हैं तो हमें अपने मनुष्य कहलाने पर शर्म महसूस होती है। हमें समझना चाहिए कि वरिष्ठ नागरिक समाज की अमूल्य विरासत होते हैं। उन्होंने देश को और समाज को बहुत कुछ दिया है। उन्हें जीवन के विभिन्न क्षेत्रों का व्यापक अनुभव होता है। आज का युवा वर्ग राष्ट्र को ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए वरिष्ठ नागरिकों के अनुभव से लाभ उठा सकता है। अपने जीवन की इस अवस्था में उन्हें देखभाल और यह एहसास कराए जाने की ज़रूरत होती है कि वे हमारे लिए बहुत ख़ास महत्व रखते हैं। एक पेड़ जितना ज़्यादा बड़ा होता है, वह उतना ही अधिक झुका हुआ होता है।
यानी वह उतना ही विनम्र और दूसरों को फल देने वाला होता है। यही बात समाज के उस वर्ग के साथ भी लागू होती है, जिसे आज की तथाकथित युवा तथा उच्च शिक्षा प्राप्त पीढ़ी बूढ़ा कहकर वृद्धा आश्रम में छोड़ देती है। वह लोग भूल जाते हैं कि अनुभव का कोई दूसरा विकल्प दुनिया में है ही नहीं। अनुभव के सहारे ही दुनिया भर में बुज़ुर्ग लोगों ने अपनी अलग दुनिया बना रखी है। जिस घर में, जिस घर को बनाने में एक इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी लगा देता है, वृद्ध होने के बाद उसे उसी घर में एक तुच्छ वस्तु समझ लिया जाता है। बड़े बूढ़ों के साथ यह व्यवहार देखकर लगता है जैसे हमारे संस्कार ही मर गए हैं। बुज़ुर्गों के साथ होने वाले अन्याय के पीछे एक मुख्य वजह सामाजिक प्रतिष्ठा मानी जाती है। सब जानते हैं कि आज हर इंसान समाज में खुद को बड़ा दिखाना चाहता है और दिखावे की आड़ में बुज़ुर्ग लोग उसे अपनी सुंदरता पर एक काला दाग दिखते हैं। बड़े घरों और अमीर लोगों की पार्टी में हाथ में छड़ी लिए और किसी के सहारे चलने वाले बूढ़ों को अधिक नहीं देखा जाता, क्योंकि वहाँ इन बूढ़े लोगों को अपनी आली, आलीशान पार्टी में शामिल करना तथाकथित शान के खिलाफ समझते हैं। यही रूढ़िवादी सोच उच्च वर्ग से मध्यम वर्ग की तरफ़ चली आती है। आज के समाज में मध्यम वर्ग में भी वृद्धों के प्रति स्नेह की भावना कम हो गई है। संयुक्त राष्ट्र ने विश्व में बुज़ुर्गों के प्रति हो रहे दुर्व्यवहार और अन्याय को समाप्त करने के लिए और लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए 14 दिसंबर 1990 को यह निर्णय लिया कि हर साल एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बुजुर्ग दिवस के रूप में मनाकर हम बुजुर्गों को उनका सही स्थान दिलाने की कोशिश करेंगे। एक अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को पहली बार अंतर्राष्ट्रीय बुजुर्ग दिवस मनाया गया, जिसके बाद में इसे हर साल इसी दिन मनाया जाता है। भारत में वृद्धों की सेवा और उनकी रक्षा के लिए कई कानून और नियम बनाए गए हैं। केंद्र सरकार ने भारत में वरिष्ठ नागरिकों के आरोग्यता और कल्याण को बढ़ावा देने के लिए वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में वृद्ध सदस्यों के लिए राष्ट्रीय नीति तैयार की है। इस नीति का उद्देश्य व्यक्तियों को स्वयं के लिए तथा उनके पति या पत्नी के बुढ़ापे के लिए व्यवस्था करने के लिए प्रोत्साहित करता है। इसमें परिवारों को अपने परिवार के वृद्ध सदस्यों की देखभाल करने के लिए प्रोत्साहित करने का भी प्रयास किया जाता है। इसके साथ ही 2007 में माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिक भरण पोषण विधेयक संसद में पारित किया गया है। इससे माता पिता के भरण पोषण, वृद्धाश्रमों की स्थापना, चिकित्सा सुविधा की व्यवस्था और वरिष्ठ नागरिकों के जीवन और संपत्ति की सुरक्षा का भी प्रावधान किया गया है। लेकिन इन सब के बावजूद हमें अखबारों और समाचारों की सुर्खियों में वृद्धों की हत्या, लूटमार की घटनाएँ देखने को मिल ही जाती हैं। वृद्धाश्रमों में बढ़ती संख्या इस बात का साफ सबूत है कि वृद्ध वृद्धों को अपेक्षित, उपेक्षित किया जा रहा है। हमें समझना होगा कि अगर समाज के इस अनुभवी स्तंभ को यूँ ही नज़रअंदाज किया जाता रहा तो हम उस अनुभव से भी दूर हो जाएँगे जो इन लोगों के पास है। यह हमारा तेरह मिनट तीस सेकंड का डिक्टेशन था, जो दो स्पीड में था। छः मिनट के बाद में कुछ हमारा नब्बे शब्द प्रति मिनट की गति पर रहा है। आप सभी पढ़ने के लिए तैयार हो जाइए। बारी बारी से जिसको नाम लिया जाएगा पढ़ने, पढ़ते रहिएगा।
चलिए आ जाइए गूगल मीट पर। हेलो गाइस, यहाँ हमें।